हेलो बच्चों, आज हम आप लोगों को तत्सम शब्द की परिभाषा बताऊंगी। तो सुनिए, तत् और सम के मेल से तत्सम शब्द बना है। तत् का अर्थ क्या होता है बच्चों? उसके। और सम का अर्थ क्या हो गया? समान। अब देखिए बच्चों, उसके उसके किस लिए आया है? ये संस्कृत के लिए आया है, यानी संस्कृत के समान। अब इसकी परिभाषा चलिए जानते हैं। जो शब्द संस्कृत भाषा से बिना किसी परिवर्तन के हिंदी में प्रयुक्त होता है, उसे क्या कहते हैं? तत्सम शब्द कहते हैं। जैसे देखिए बच्चों, अक्षी, कर्ण, हस्त, क्षेत्र, पृष्ठ, पत्र, सूत्र, विक्षोभ, अष्ट, अमृत आदि। अब देखिए, जैसे हमको तद अक्षी का क्या हो गया हिंदी? आँख हो गया। तो आँख क्या हो जाता है? तद्भव में आ जाता है। और अक्षी को हम लोग तत्सम में, यानी संस्कृत का शब्द हो गया ये अक्षी, और आँख इसका क्या हो गया? हिंदी का शब्द हो गया। हिंदी किसको बोलते हैं? तत्सम, तद्भव को। अब देखिए बच्चों, दूसरा, तत्सम शब्द दो प्रकार के होते हैं। अब कौन कौन होता है? पहला, प्रथम नंबर है परंपरागत तत्सम, द्वितीय नंबर है निर्मित तत्सम। अब देखिए इसकी कुछ परिभाषा जानते हैं। देखिए प्रथम नंबर परंपरागत तत्सम के की परिभाषा। परंपरागत तत्सम वैसे परंपरागत तत्सम शब्द वैसे शब्द हैं जो पुराने संस्कृत ग्रंथों में उपलब्ध हैं तथा हिंदी में उनका प्रयोग स्वाभाविक रूप में किया जाता है। अब सेकेंड नंबर में जो है निर्मित तत्सम। अब देखिए बच्चों, यहाँ हम इसको निर्मित तत्सम को इधर हम लिखे हैं। तो देखिए निर्मित तत्सम, तो निर्मित तत्सम शब्द वैसे शब्द हैं जो नए विचारों तथा व्यापारों की अभिव्यक्ति के साथ संस्कृत के शब्दकोश में जुड़ते चले गए हैं। हिंदी में उनका प्रयोग उसी रूप में होता है। थैंक यू बच्चों।